हेलो गाइस, जैसा कि आप सभी जानते हैं, ये हमारा Steno for all YouTube channel है। यहाँ बेसिक से लेकर एक्सपर्ट लेवल की आपको क्लास उपलब्ध कराई जा रही है। पार्लियामेंट्री रिपोर्टर पद के लिए तैयारी वाले जो छात्र हैं उनके लिए हम बताना चाहते हैं कि उनकी परीक्षा की तिथि नज़दीक आ चुकी है। मई माह के मध्य में परीक्षा होने की संभावना है और इसके लिए हम आप हमारी वेबसाइट पर किसी भी गति पर डिक्टेशन हिंदी या इंग्लिश में प्राप्त कर सकते हैं और अपनी गलतियों का मूल्यांकन भी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही हमने प्रीवियस ईयर पिछले परीक्षाओं में आई हुई डिक्टेशनों के लिए अलग से कुछ ऑडियो और साथ में डिक्टेशन आपको उपलब्ध कराई है अपनी वेबसाइट पर, जिसका कुछ चार्ज रहेगा। वेबसाइट पर जाकर आप खरीद सकते हैं, ऑनलाइन आप इसको परचेस कर सकते हैं। सभी तैयार रहें। आनंद आशुलिपि मासिक पत्रिका तीन अंक तीन, प्रतिलेखन संख्या पच्चीस और छब्बीस। रेडी। धारणा यह बन बैठी है कि सांसों ने स्वयं अपनी सांसों से जुल्म सहे तो अपनी बहू को कष्ट देने की वे पूर्ण अधिकारिणी है। अभी भी इसकी जड़ें विद्यमान हैं। नारी को कभी अपनी इस मानसिक मानसिकता को तिलांजलि देनी होगी। बेटी के जन्म पर पुरुष को नहीं, नारी को अधिक कोसा जाता है। बलात्कार की शिकार हुई नारी को नारी ही अपवित्र और त्यागने योग्य समझती है। इससे बड़ा और क्रूर मजाक और क्या हो सकता है। शिक्षित और आर्थिक रूप से स्वतंत्र होने के बावजूद वह सोने चांदी का लोभ स्वर्ण नहीं कर पाती। नारित्व को उसकी तरह इस्तेमाल कर पुरुष की कमजोरी का फायदा भी कभी उठाती है। सजना संवरना नारी का अधिकार है, पर उसके लिए अपनी सीमाओं का उल्लंघन करना तो जरूरी नहीं। अधिक नकारात्मक और बाधक तत्वों के बावजूद हमारे देश की महिलाएं दम घोट वातावरण से निकलने का संघर्ष कर रही हैं और सफल भी हो रही हैं। इसका एक मुख्य कारण यह है कि प्रगति में बाधक तत्वों पर हमला करने वाले व्यक्तियों और संस्थाओं की संख्या बढ़ रही है। नारियों को स्वयं जगह जगह जाकर संस्थाएँ बनानी होंगी और एक मज़बूत मंच तैयार करना होगा। एक सामाजिक क्रांति की आवश्यकता है। स्वयं लड़कियाँ दहेज लेने वाले लड़कों का बहिष्कार करें। सास को बहू बेटी में भेद करना भी भूलना होगा। नारी को अपने नारित्व की कमियों को दूर करना होगा। सभापति महोदय, वास्तव में जब तक हमारे धार्मिक, नैतिक, सामाजिक, आर्थिक ढांचे में घुसी हुई सदियों की जंग लगी जड़ता समाप्त नहीं होती और नारियों के संबंध में संस्कारों में मिले हमारे एकांगी दृष्टिकोण में परिवर्तन नहीं होता, तब तक कानून और कभी-कभी उठने वाले नारी मुक्ति आंदोलन स्त्रियों को एक प्रतिष्ठा दिला नहीं सकते जिसकी वह सचमुच हकदार है। हमारे समाज की परंपराएँ और नीति, रीति, रिवाज महिला मुक्ति में सबसे बड़ा बाधक है। गांवों की नारियाँ तो कभी कहीं अधिक शोषित और पीड़ित हैं। वहाँ सामाजिक बंधन अधिक कठोर हैं। जाति व्यवस्था की पक्की गांठें मौजूद रहने तथा गरीबी के कारण कमज़ोर वर्गों की नारियाँ दोहरे शोषण का शिकार हैं। सरकारी नौकरियाँ, सार्वजनिक प्रतिष्ठानों, अस्पतालों, स्कूलों आदि में महिलाओं के लिए रोज़गार के अवसर बड़े हैं, परंतु यह ऊँट के मुँह में जीरे के समान है, क्योंकि संविधान में नारियों के लिए रोज़गार के समान अवसरों के प्रावधान के बावजूद अब भी अधिसंख्यक क्षेत्र ऐसे हैं जो हमारी जड़ मानसिकता और नारी के प्रति विकृत दृष्टिकोण के कारण महिलाओं के लिए बाधाएँ बने हुए हैं। हमारे परिवारों में लड़की का लालन पोषण ही इसी ढंग से होता है कि उसमें व्यावसायिक महत्वाकांक्षा नहीं हो पाती और यदि हो भी जाए तो उसे हर स्तर पर दबाया जाता है। गैर सरकारी संस्थाओं में प्रायः नारियों को पुरुषों की अपेक्षा कम मजदूरी दी जाती है। नारी भी आज नारी की शत्रु बन बैठी है। ऐसे में होता तो बहू का ही स्टोव क्यों फटता, बेटी का क्यों नहीं? विविध सांस्कृतिक परंपराएँ समाज में स्त्रियों द्वारा ही संस्थापित होती हैं। वह उसकी रक्षक, पोषक और प्रसारक है। वह परिवार से लेकर समाज के क्षेत्र में अपने व्यवहारों द्वारा संस्कृति का विकास करने में योग देती है। वस्त्र विन्यास, रहन सहन, धार्मिक प्रथाएँ, रीति रिवाज, मान्यताएँ, मातृभाषा विकास, पारिवारिक शिक्षा द्वारा समाजीकरण के आदर्श प्रस्तुत करके पुरुष वर्ग का वही मार्गदर्शन करती है। इस प्रकार नारी घर की ज्योति है। प्रजापति ने प्रजोत्पत्ति के लिए नारी को बनाया है। नारी गृह की साक्षात लक्ष्मी है। नारी को माता के रूप में सर्वमान्य माना गया है। परंतु वही नारी अपने समाज में अनेक सामाजिक समस्याओं से ग्रस्त है। इनमें से दहेज, बाल विवाह, सती प्रथा तथा महिलाओं का उत्पीड़न आदि ऐसे कुछ समस्याएँ हैं जिनसे महिलाएँ आज पीड़ित हैं और इन्हें काफ़ी हद तक सहती रही हैं। वर्तमान समय में दहेज एक ऐसी सामाजिक बुराई है जिसने महिलाओं को हमेशा के लिए अबला और असहाय बना दिया है। दहेज के कारण नारी को भार स्वरूप माना जाता है। भले ही आधुनिक युग में महिलाएँ डॉक्टर, वकील आदि महत्वपूर्ण पदों पर हों, फिर भी दहेज न दिए जाने के कारण उन्हें ससुराल में पीड़ित किया जाता है।
इसके अतिरिक्त बाल विवाह हमारे समाज में एक ऐसी गंभीर समस्या है, जिसने नारी की बुनियाद को खोखला कर दिया है। इसीलिए सरकार ने 18 वर्ष से कम उम्र की लड़की की शादी को कानूनी जुर्म करार दिया है। इसके लिए केवल कानून ही पर्याप्त नहीं, व्यावहारिक जानकारी एवं ज्ञान भी आवश्यक है। संविधान में पुरुष और महिला के समान स्तर के जिस आदर्श की परिकल्पना की गई है, वह अभी दूर है। नारियों को नैतिक शोषण से मुक्ति दिलाने की दिशा में अभी शुरुआत भर हुई है। सभापति महोदय, भारतीय समाज प्राचीन आर्यों का ही वर्तमान रूप है। वैदिक काल के साहित्य पर जब हम दृष्टि डालते हैं तो भारतीय नारी को यहाँ खड़ा हुआ पाते हैं, जहाँ संसार के इतिहास में कहीं पर भी नारी को स्थान नहीं मिला। आर्य सभ्यता में नारी को पुरुष की अर्धांगिनी माना गया था। पुरुष नारी के बिना उसी प्रकार व्यर्थ है जिस प्रकार एक व्यक्ति अपना आधा अंग नष्ट हो जाने पर होता है। आर्य सभ्यता में यज्ञ का विशेष महत्व है। यज्ञ में यदि पुरुषों के साथ स्त्री न बैठे तो यज्ञ पूर्ण नहीं हो सकता। आदिकाल में नारी तो भोग्य वस्तु मानी गई, जबकि भक्ति काव्य में सभी ने उसे माया का साक्षात स्वरूप दिखलाया और आधुनिक काल की नारी अब हमारे सामने है। संस्कृत साहित्य में नारी के संदर्भ में अलग अलग धारणाएँ रही हैं। स्त्री ही ऐसी शक्ति है जो धार्मिक भावनाओं का प्रसार करके बालकों का नैतिक आचरण सुधारती है और अशांत वातावरण में शांति के बीज अंकुरित करती है। वह दया की देवी होती है, क्षमाशील उसका धर्म होता है। वह सहिष्णु, उदार और सहकारी होती है। संसार के नैतिकता का उत्थान और पतन स्त्री के कारण ही हुआ करता है। ये हमारी डिक्टेशन समाप्त हो गई। इसमें थोड़े अधिक शब्द थे, इसलिए थोड़ा सा समय अधिक रहा है।